अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी सुगम भारती सातवीं कक्षा की दूसरी इकाई पाठ का नाम है अलग अंदाज में होली। इस पाठ का स्पष्टीकरण देखेंगे। होली का त्यौहार नज़दीक था। मोहल्ले के बच्चे इस बार त्यौहार को नए तरीके से मनाने के लिए इकट्ठे हुए। किसी ने कहा, इस बार हम डीजे के साथ थिरकते हुए होली मनाएंगे। कोई बोली, इस बार हम रसायन वाले रंगों का त्याग करेंगे। प्यारे बच्चों, रसायन वाले रंग यानी ऐसे रंग जिसमें कीमियाई अज्जा का इस्तेमाल किया जाता है। सभी की बातें सुनने के बाद शालिनी बोली, मैं सोचती हूँ इस बार हम कोई अच्छा काम करते हुए होली मनाएं। वह कैसे? सबने पूछा। शालिनी ने कहा, इस बार की होली का त्यौहार शहर के वृद्धाश्रम में मनाए तो कैसा रहेगा? प्यारे बच्चों, वृद्धाश्रम यानी ऐसा घर जहाँ पर बूढ़े लोग रहते हैं। वहाँ सभी बुजुर्ग अपने बुढ़ापे में छोटी छोटी खुशियाँ तलाशने की कोशिश में रहते हैं। उनके अपने वहाँ उनको बेसहारा बेसहारा छोड़कर चले गए होते हैं, जो मुझे बड़ा ही दुखदाई लगा। कितना अच्छा होगा कि होली का त्यौहार हम उनके साथ मनाएं, उन्हें इससे ढेर सारी खुशियाँ मिलेंगी और इस त्यौहार में वे अपनों की कमी भी महसूस नहीं करेंगे। हमें भी उनसे इस दौरान बहुत सारी अच्छी बातें सीखने को मिलेंगी। शालिनी की बात का सभी ने समर्थन किया। बच्चे इस बार की होली के लिए बहुत उत्सुक दिख रहे थे। उन्होंने तैयारियां कर ली थी। उसके लिए उन्होंने वृद्ध आश्रम से अनुमति भी ले ली थी। अनुमति कहते हैं इजाज़त लेने को। होली का दिन आ गया। बच्चे रंगों के साथ वृद्ध आश्रम पहुँचे। वृद्धों को नमस्कार किया और सबके हाथ में रंग की एक एक थैली पकड़ा दी। नमस्कार करना यानी सलाम करना, और वृद्ध कहते हैं बुजुर्ग को। थैलियाँ हाथ में आते ही वृद्धों में जैसे एक नई स्फूर्ति आ गई। वो इसे मौके का कई दिनों से इंतज़ार कर रहे थे। उन्होंने होली है के शोर के साथ उन पर रंगों की बरसात की। आज जाने कितने वर्षों के बाद इसे इस आश्रम में खुशी का माहौल देखने को मिल रहा था। बुजुर्ग आज सचमुच ही अपने सारे दुख भूल गए थे।